मस्काराद आप सस्त्रेकाल कैसे आप सब मेरा नाम इतले सरदारा स्वागत आप सभी का फिर से एक बार हमारे YouTube चैनल पर आज हमें एक workout वीडियो करने वाले हैं जो कि एक hammer curl है hammer curl के लिए आपने अक्सर dumbbell का यूज करता है जो कि dumbbell को आप इस तरीके से perform करते हैं तो उसी exercise का आज मैं एक आपको alternate बताऊंगा जो कि आप इसको रड़ से perform कर सकते हो इसमें आपको रड़ के लिए कोई सा भी रड़ I think आपके जिम में अवेलेवल होगा मैं बिसकली यूज करता हूँ यह Olympic Rudd तो आईए चली वीडियो को शुरू करते हैं देखिए सबसे पहले तो आपका जो ग्रिप होगा इस तरीके से आप ग्रिप लोगों जो भी आपका जब आप नॉर्मल जो यह बार्बल कर लगाते हो बाइसेप के लिए ठीक है वही वाला ग्रिप लेना है लेकिन इसमें आपको reverse पकड़ना है इस तरीके से पकड़ना है ठीक है और इस तरीके से बौड़ी यह आपका जो solder होगा उसको बिलकुल lock करोगे इसमें इसी तरह के सा perform करोगे यह यहां तक आओगे फिर वापस जाओगे यहां तक आओगे फिर वापस आओगे इसमें बच्ची गलती क् यह इस तरीके से इसको थोड़ा सा उपर के और लेके आते है इस तरीके से ठीक है यह जब आप उपर लेके आतो तो इससे क्या होता है जब आपका यह पोजिशन यहां तक जाता है तो यह आपके मतलब इस पोजिशन पर जो आपका हैमर पर मतलब कि जो आपका ब्राक्याल उस पर पढ़ना चाहिए उस पर नहीं पढ़ता है यह आपके पढ़ता है फोरांस पे तो आपको लाना कहां तक आप यहां तक ऊपर तक आओगे यह जो चेश का आपका लोवर पाट है यहां तक इस तरीके से परफॉंग करोगे और रिष्ट के आपका ध्यान देखा काफी कीःफ बच्चों को मैंने यह सिकायद करते धेखा है कि जब भी एक्सरसाइज कर रहे होते तो वह इस तरीके से रिष्ट को मोडतें इस तरीके सरोटेट करते बीचिंद इस तरीके से रोटेट करने के वैसे क्या होता है कि उनका जो फोराम होता है वो मतलब पकड़ने का मतलब यह होता है काफी बचे मुझे से बोलते है कि जब मैं exercise कर रहा हूं बाइस साइब का तो मुझे यहां पर पे पेन हो यह फोराम यह इसलिए होता है क्योंकि आप जो रि होगे तो एल्बो जब भी होगा तो इस तरीके सा फैलेगा ने इस तरीके से एल्बो को थोड़ा लॉक करके रहोगे इस तरीके से यह है तब आपके यह जो साइड का जो आपका जो साइड से जो आपका बाइसाप का जो मतलब वाइड एंगल दिखता है वह हैमर की वैसे है लेकिन आप बिसिकली डंबल के साथ इसको भी आप यूज करिए आप जब ऊपर लेके जाओगे तो एल्बो को बाहर की और नहीं करोगा ज्यादा अंदर टकन भी नहीं करना यह नॉर्मल गृप को रखना है इस तरीके से रेपरेंज का आपको ध्यान लखना है दस से बार अधरनेट एक्सराइज जो कि यह बार्बल रिवास कल इसको भी आप परफॉर्म करके देखिया और अपनी जो भी एक्सपरियेंस है उसको नीचे कोमेंट बक्स पर ज़रू से एर करिए और फिर भी इस वीडियो से रिलिटेट को भी कोश्चन हो को भी सजेशन हो तो प्ल